Kartik Aaryan Bhool Bhulaiyaa 2 की Shooting कर रहे हैं और अब इसी फिल्म की Shooting को लेकर एक ऐसी बात सामने आई है जिससे पूरी कास्ट एंड क्रू के मेंबर्स चौंक गए थे। Kartik Aaryan इस फिल्म की Shooting के दौरान बीमार हो गए थे। एक्चुअली Kartik Aaryan की हालत ऐसी हो गई थी कि डॉक्टर को कंसल्ट करना पड़ा और कुछ दिनों का ब्रेक कार्तिक को Shooting से देना पड़ा। आप सब जानते हैं कि Bhool Bhulaiyaa जो पहली फिल्म थी उसमें अक्षय कुमार थे और अब जो सीक्वल आ रहा है उसमें Kartik Aaryan काम कर रहे हैं। लंबे समय से फिल्म की Shooting चल रही है, कई बार फिल्म की Shooting टल भी गई है क्योंकि पेंडेमिक था और फिर कभी Kartik Aaryan के डेट्स के इश्यूज, इस कारण फिल्म की Shooting थोड़ी डिले हुई। इसी फिल्म का जब क्लाइमेक्स सीन शूट हो रहा था तब Kartik Aaryan की आवाज़ ही चली गई। Kartik Aaryan डायलॉग ही नहीं बोल पा रहे हैं और Shooting के सेट पर जितने भी लोग थे वो सब डर गए कि आखिर कार्तिक को ऐसा क्या हुआ। फिल्म से जुड़े एक सोर्स ने बताया कि फिल्म का जो क्लाइमेक्स सीन था उसमें कार्तिक को बहुत चीख चीख कर बोलना था, ऊंची आवाज़ में बोलना था। तब्बू और कार्तिक ये सीन परफॉर्म करते हैं और यहीं पर कार्तिक ने इतना चीखा कि उनकी बाद में आवाज़ ही बंद हो गई। किसी को समझ ही नहीं आया कि आखिर कार्तिक की आवाज़ क्यों चली गई है। फाइनली एक डॉक्टर को कंसल्ट करना पड़ा। डॉक्टर ने कार्तिक का चेकअप किया और बताया कि इस वक्त कार्तिक को रेस्ट की ज़रूरत है, उनकी आवाज़ को रेस्ट की ज़रूरत है और कुछ दिनों के रेस्ट के बाद ही कार्तिक जो है वो अपनी Shooting को रिज्यूम कर पाएंगे। इससे ज़्यादा सीरियस कुछ नहीं है। जब ये बात डॉक्टर ने कही तब जाकर Shooting पर मौजूद लोग थोड़े रिलैक्स हुए। फिल्म के डायरेक्टर अनीस बाज़मी ने भी Kartik Aaryan की तारीफ करते हुए कहा कि चीखने वाला जो शॉट था वो एक बार हो गया था, लेकिन कार्तिक बार-बार परफेक्ट शॉट के लिए इंसिस्ट करते रहे और भले ही उनकी कितनी ही एनर्जी क्यों ना लग रही हो, वो बिल्कुल डेडिकेटेड एक्टर की तरह काम करते नजर आए। उन्होंने शॉट तो परफेक्ट दिया, लेकिन बाद में उनकी आवाज़ चली गई। कुछ दिनों के ट्रीटमेंट के बाद और रेस्ट के बाद ही उनकी आवाज़ वापस आई थी।